hello फ्रेंड्स, ना इडली ना डोसा, सिर्फ तीन से चार चीज़ों से बनाएंगे सुपर सॉफ्ट pohe ka nasta. बच्चों के टिफ़िन के लिए या नाश्ते के लिए रोज़ रोज़ सोचना होता है कि ऐसा क्या बनाएं जो झट से बन जाए और हेल्दी भी हो। तो आज मैं लेकर आई हूँ ऐसे नाश्ते की रेसिपी जिसमें ये दोनों स्वाद आपको एक साथ ही आ जाएंगे। तो फिर देर किस बात की, चलिए करते हैं शुरू। तो यहाँ लिया है आधा कप poha. पोहा बारीक या मोटा जैसा भी हो आप ले लीजिए। अब इसे हम डालेंगे एक बाउल में और उसे अच्छे से दो बार पानी से धुल कर ले लेंगे, जिससे कि पोहे में लगी सारी गंदगी और डर्ट इससे निकल जाए। तो पोहे को धुलने के बाद एक्स्ट्रा पानी को हम निकाल देंगे और पोहे को पाँच मिनट अच्छी तरीके से फूल जाने देंगे। तो यहाँ पोहा अच्छी तरीके से फूल चुका है और इसका दाना भी खिला सा नजर आ रहा है। तो अब पोहे को डालेंगे हम मिक्सी जार में, साथ ही डालेंगे आधा कप पानी और यहाँ पोहे का फाइन सा पेस्ट बनाकर ले लेंगे। तो यहाँ तैयार पोहे के पेस्ट को हम डालेंगे सेम बाउल में, साथ ही डालेंगे आधा कप सूजी और यहाँ हमें बारीक वाली सूजी का यूज़ करना है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उसे एक बार मिक्सी जार में ग्राइंड करके ले लीजिए। अब साथ ही डालेंगे इसमें हम आधा कप दही। तो यहाँ यूज़ करा दही पतला है, अगर आपके पास गाढ़ा दही है तो आधा कप दही और आधा कप ही पानी इसमें डाल लीजिए। तो अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिला लेना है और यहाँ पर बैटर को मैंने एक मिनट तक अच्छे से फेंट लिया है। तो अब तैयार बैटर में हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और नमक को भी कर देंगे अच्छी तरीके से मिक्स। तो अब बैटर को हम पाँच से दस मिनट रेस्ट दे देंगे, जिससे कि यहाँ सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। और हम एक और इम्पॉर्टेंट तैयारी कर लेंगे। इसके लिए पैन को मैंने गैस पर गर्म होने रख दिया है। अब पैन में डालेंगे एक चम्मच तेल और तेल को होने देंगे अच्छे से गर्म। और तेल के गर्म होते ही डालेंगे आधा चम्मच राई, साथ ही डालेंगे आधा चम्मच जीरा और इसे होने देंगे अच्छे से क्रैकल। इनके क्रैकल होते ही कुछ कड़ी पत्तों को हम हाथों से तोड़ते हुए इसमें डाल देंगे। तो कड़ी पत्ते का इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। साथ ही डालेंगे कुछ कटी हुई हरी मिर्च, तो आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल लें। इसे करेंगे मिक्स। अब डालें आधा इंच अदरक, जिसे कि मैंने कद्दूकस करके ले लिया है। इसे भी करेंगे मिक्स। अब डालें मीडियम साइज के कटे हुए प्याज को और इसे भी यहाँ हम भून लेंगे। तो यहाँ हमें प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। तो यहाँ प्याज का हमें ब्राउन कलर नहीं चाहिए, बस हमें प्याज को इतना ही भुनना है कि उसका कच्चापन निकल जाए, पर प्याज का क्रंच यहाँ बना रहे। तो इधर प्याज के ट्रांसलूसेंट होते ही हम डालेंगे इसमें कुछ मूंगफली के दाने, जिसे मैंने क्रश करके ले लिया है और इसके छिलके भी उतार लिए हैं।
इसे डालने के बाद इसे भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ मूंगफली के दाने से हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा क्रंच आता है। तो अब गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इस तड़के को मिक्स करते हुए इसे कर लेंगे हल्का सा ठंडा। तो अब इस ठंडे हुए तड़के को हम डालेंगे पोहे वाले बैटर में और इसे कर देंगे अच्छी तरीके से मिक्स। फ्रेंड्स, मैं आप सभी को याद दिला दूं, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो इसे करें लाइक, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें, जिससे कि आपको मेरे वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ बड़ा ही अनोखा और चटपटा तड़का इस नाश्ते में अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब इसमें डालेंगे कुछ कटी हुई धनिया पत्ती, इसे भी करेंगे मिक्स। तो इस नाश्ते को बहुत ही अलग स्वाद देने के लिए मैंने इसमें एक और चीज़ ऐड करी है, जिससे कि हमारे नाश्ते का टेस्ट एकदम बदल जाएगा। तो वो है नारियल की चटनी, जो मैंने इस नाश्ते के साथ सर्व करने के लिए बनाई है। अगर आपके पास नारियल की चटनी नहीं है तो आप इसकी जगह डेसिकेटेड कोकोनट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ सिर्फ एक चम्मच चटनी को मैं इस बैटर में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। अगर आप चाहें इस नाश्ते को और भी ज़्यादा सॉफ्ट और जालीदार बनाने के लिए सिर्फ एक पिंच सोडे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने इस नाश्ते में सोडे को नहीं डाला है। फिर भी ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। तो ये टोटली आप पर है कि आप सोडा डालना चाहते हैं या नहीं। तो इधर बैटर को रेडी कर लेने के बाद मैंने एक नॉनस्टिक तवे को गैस पर गर्म होने रख दिया है और तवे के गर्म होते ही हम इसमें ऑयल से इसे थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। तो अब इसमें हम डालेंगे लगभग दो चम्मच बैटर को और इसे हल्का सा फैला लेंगे। तो यहाँ हम बना रहे हैं पोहे के चीले। तो यहाँ चीला ना तो हमको बहुत ज़्यादा मोटा बनाना है और ना ही पतला। अब इन्हें हम कवर कर देंगे। तो मैंने यहाँ इसे कवर करके दो से तीन मिनट तक पका लिया है।
गैस
इसकी फ्लेम को रखेंगे मीडियम। अब आप देख सकते हैं कि ये चीला अच्छी तरीके से पक चुका है और कहीं से भी चिपका नहीं है। तो अब इस चीले को हमें करना है टर्न। आप चाहें तो इसे चम्मच की हेल्प से या तवे को उछालते हुए भी चीले को टर्न कर सकते हैं। और टर्न करने के बाद भी इसे हमें दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से सेक लेना है या दूसरी साइड भी अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसे सेक कर हम ले लेंगे। तो यहाँ हमारा बहुत ही नया, लाजवाब और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है। तो सुबह के ब्रेकफास्ट में या बच्चों के लंच बॉक्स में आप इसे कभी भी बना सकते हैं। इसे बनाने में किसी भी प्रकार का झंझट नहीं है। बस बैटर को तवे पर फैलाकर इसे ढककर हमें दो मिनट पका लेना है और फिर इसे टर्न करके फिर से दो से तीन मिनट अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे सेक लेना है।
तो यहाँ हमारे बहुत ही झटपट नाश्ता बनकर है तैयार। मैंने इसे यहाँ नारियल की चटनी के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो हरी चटनी या टमाटो केचप के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। और इसके अंदर का टेक्सचर भी आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही सॉफ्ट, जालीदार और टेस्टी यहाँ बनकर तैयार हुआ है। तो पोहे से बने इस चीले की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नई रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।